2020 का वर्स भारती सिच्छा जगत में किसी खरांतिकारी बदलाओ को आगाज करने वाले वर्स के रूप में जाना जाएगा 34 साल बाद भारत में एक नई सिच्छा नीद कौमली जामा पहनाने की कोर्स से तेज है एक ऐसी नीद जिसमें सिच्छा पर खर्च को 6 डीडीपी के 6 परसेंट तक ले जाने की वकालत की गई टॉक्टर अमबेटकर कहते थे सिच्छा सेरनी के दूद की तरह है अगर सिच्छित हो जाओगे तो गुर्राना भी आ जाएगा आज में राजिक मारपांडे आपके समक्ष दियेगे विशय फैनेंसिंग एफ़र्डेबल और क्वालिटी एजुकेशन पर अपने विचार प्रसुद करने के लिए उपस्तित हो इसको तीन भागों के रूप में देखा रहे सकता है पहली बात तो एफ़र्डेबल अर्सा कारे को करने की दो सरुमाने तरीके हो सकते हैं सरकारी और गैर सरकारी गौर्वर्मेंट और नौन गौर्वर्मेंटल अप्रोच के हम बात करें तो डोमेस्टिक और इंटरनेशनल की बात किजा सकती है और इसके डोमेस्टिक के अंतरगत हम एक डियाइजी अप्रोच का हम नाम ले सकते हैं और PCS अप्रोच और तीसरा है हमारा एंजी ओ तो डियाइजी मतलब डियरेक्ट इनिसियेटिव और प्राइवेट कॉर्परेट्स सपोर्ट की बात हम करते हैं सरकार सरकार अपने बजट के माध्यम से मनी को एलोकेट करने का काम करती है और समय समय पर अत्रि विद्की वेवस्था के अत्रिक्त हमें प्राइवेट सेक्टर की भूमिका को बदलने की जरूरत है इसके अंत्रगत पीपी मॉडल और इंडिविज्वल ओनर्शिप का जो पॉप्लर मॉडल है को नए रूपे प्रसूत करने की जरूरत है वर्तमार में यस लेक्चर से बहुत बड़ी चनोती है किसी भी देश के लिए सबसे बड़ी चनोती संसादुन की वरुष्था करना होता है इस अंधर में मुझे जापानी नेता की बात यादर आती है जो कहते थे रिसोर्स लेस्नेस इस ग्रेट रिसोर्स आपान अगर हम इंक्लूसिव सॉसाइटी ह के लिए इस्सचा के कार्य को लेक से हट करने करना पढेगा क्रोंकि सथकारी सहय शिधार में चक्रिकत करने की जरूब्स करने के जरूँए और साथ इसाथ सस्टनेबल क्वाली एजूकेशन के लिए गौर्वर्मेंट फंडिंग को प्रियोटाइज करने के लिए इफेक्टिव मनेजिमेंट की जिर्वत्य जिसे हम कि हम सबका साथ सबका विखास के विचार के साथ सुरचित सचक्त और स्वाजमानी भार्त के सप्नों को साथार कर सके धन्यवाद